हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे बढ़े हुए यूरिक एसिड की समस्या के बारे में और इसके आयुर्वेद में क्या समाधान है। ये सारी चर्चा के लिए हमारा आज का वीडियो अंत तक जरूर देखें। हम और भी हेल्थ और आयुर्वेद संबंधी वीडियोस बनाते हैं। अगर आप अपने स्वास्थ्य को लेकर जागरूक हैं और सही जानकारियां चाहते हैं तो कृपया हमारे चैनल को नीचे दिए सब्सक्राइब बटन और साथ लगी बेल आइकन को प्रेस करके जरूर सब्सक्राइब कर लें। यूरिक एसिड बेसिकली जब हमारे शरीर में जो ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाता है तो वह हमारे खून में जाना शुरू हो जाता है, जिस कारण की यूरिक एसिड की समस्या आनी शुरू होती है। मरीजों को जोड़ों में दर्दों की समस्या रहनी शुरू हो जाती है। जब हमारा हाजमा ठीक से काम नहीं करता तो जो अशुद्धियाँ होती हैं, जो इम्प्योर इम्प्योरिटीज़ होती हैं, वो हमारे ब्लड में जाने लगती हैं। हमारी किडनी ठीक से फिल्ट्रेशन नहीं करती या हमारे मल से ठीक से यूरिक एसिड नहीं निकल पाता तो वह हमारे खून में, हमारे ब्लड में रहने लग जाता है और धीरे धीरे जोड़ों में जमा होना शुरू हो जाता है, जिस कारण जोड़ों में दर्द, जोड़ों में अकड़न की समस्या आती है। पैर के जोड़ों में, एड़ी में स्पेशली इस समय दर्द होता है। जोड़ों का दर्द वैसे तो कई प्रकार का होता है, लेकिन यूरिक एसिड के बढ़ने के कारण होने वाले दर्द को गाउट कहते हैं और इसमें पैरों में, पैरों की एड़ियों में स्पेशली दर्द होता है और यह दर्द कई बार तो बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द होता है। आयुर्वेद में यह वात रक्त के नाम से जाना जाता है। तो इसमें हमारा पाचन तंत्र जब ठीक से काम नहीं करता या एक्सेसिव हम प्रोटीन्स का इंटेक कर रहे होते हैं तो उस समय देखा जाता है दालें, एग आदि का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो भी देखा जाता है यूरिक एसिड बॉडी में ज़्यादा बनता है, जिस कारण उसका जब ठीक से बाहर नहीं निकल पाता, हमारे खून में वो जमा हो जाता है, उस कारण यह समस्या आती है। तो इसमें हमारे हमें अपने हाजमे को, हमारी किडनीज हेल्दी होनी चाहिए, तभी हम इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो कुछ ऐसी टिप्स हैं, अगर हम उनको फॉलो करते हैं तो हम यूरिक एसिड की बढ़ी हुई समस्या से बच पा सकते हैं। सबसे पहले तो आप खाना खाने के तुरंत बाद पानी पीने की आदत छोड़ें, क्योंकि अगर खाने के तुरंत बाद पानी पी दे, पी जाता पिया जाता है तो उससे हमारा डाइजेशन स्लो हो जाता है, हमारा पाचन ठीक से नहीं होता। जब पाचन ठीक से नहीं होता तो बढ़ी हुई अशुद्धियाँ हमारे रक्त में जाने लगती हैं। हमारे स्टमक में एच सी एल होता है जो कि पाचन में हेल्प करता है, अगर पानी पी लिया जाता है वो डाइल्यूट हो जाता है, जिस कारण मल में भी आंव आने लगता है, अपचा अन्न जो है शरीर में रहना शुरू हो जाता है, अशुद्धियाँ इकट्ठी होनी शुरू हो जाती हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि खाने के एक घंटे तक आपको पानी का इस्तेमाल नहीं करना। जिन लोगों के शरीर में यूरिक एसिड ज़्यादा बड़ा होता है उनको प्रोटीन का भी एक्सेसिव यूज नहीं करना, बहुत ज़्यादा दालों का इस्तेमाल, बहुत मांस अंडे का इस्तेमाल, प्रोटीन रिच सोर्सेज का भी इस्तेमाल थोड़ा कम करना है ताकि यूरिक एसिड का लेवल नियंत्रण में रहे।
आपको ज़्यादा से ज़्यादा सलाद का, हरी पत्तेदार सब्जियों का, फलों का इस्तेमाल करना है। फलों का ताज़ा जूस आप ले सकते हैं, चुकंदर का, मौसमी का, अन्य फलों का आप जूस है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। पैक्ड जूसेस का इस्तेमाल नहीं करना, उनमें प्रिजर्वेटिव और अन्य केमिकल्स डले हुए होते हैं। ताज़ा आप जूस इस्तेमाल करें, सलाद का भरपूर उपयोग करें, उससे गट जो है, हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम जो है, हमारा हाजमा जो है वो दुरुस्त रहता है। अपने स्टमक को ज़्यादा से ज़्यादा आप एल्केलाइन रखें, जितना उसमें एसिडिक एनवायरनमेंट रहता है उतना वह हमारे शरीर के लिए, हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। इसके लिए आप भरपूर फल सब्जियों का इस्तेमाल करें। अगर फिर भी आपके शरीर में यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, ऐसे में आप सुबह के समय खाली पेट लौकी के जूस का इस्तेमाल करें। लौकी का जूस फाइबर रिच होता है और वह यूरिक एसिड को कम करने में काफ़ी सहायक है। उसमें आप थोड़ा सा सेंधा नमक और अजवाइन का पाउडर बना के भी डाल सकते हैं, हाजमा ठीक रहेगा। और जो धीरे धीरे अगर आप इसका इस्तेमाल लगातार कुछ दिनों तक करते हैं तो उससे देखा जाता है यूरिक एसिड की समस्या दूर होती है। ध्यान रखना है, लौकी का जूस लेने के बाद एक घंटे तक आपको कुछ भी इस्तेमाल नहीं करना। गिलोय का प्रयोग करना भी आयुर्वेद में बताया गया है, वात रक्त के लिए बहुत ही अच्छा है, गाउट के लिए, बढ़े हुए यूरिक एसिड के लिए बहुत अच्छा है। आप गिलोय का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, गिलोय का पाउडर या गिलोय की टैबलेट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको समस्या बनी रहती है, आपको यूरिक एसिड का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, तो आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक चिकित्सक से सलाह ज़रूर कर लें। उम्मीद है हमारी आज की ये स्वास्थ्य संबंधी चर्चा आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें ताकि सब तक ये महत्वपूर्ण जानकारियाँ पहुँच पाएँ। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, इसी प्रकार की और भी हेल्थ टिप्स के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आयुर्वेद अपनाएं, स्वस्थ रहें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए हेल्थ टॉपिक के साथ। धन्यवाद।